ठीक है, क्वेश्चन नोट करिए। हम्म, दिख रहा है। क्वेश्चन नोट करिए। सॉइल के एक सैंपल का, सॉइल के एक सैंपल का, एक सैंपल का क्या है, dry unit weight, dry unit weight, dry unit weight कितना है, 0.9, 1.9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, 1.9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, सीजीएस में दे रखा लग रहा है, ठीक है। एवं, एवं स्पेसिफिक डेंसिटी, स्पेसिफिक डेंसिटी कितना है भाई, 2.65, 2.65 है। तो आपको क्या बताना है, रिक्तता अनुपात एवं पोरोसिटी है। तो वाइड रेशियो, वाइड रेशियो और पोरोसिटी ज्ञात करें, ज्ञात करें। अब जब ऐसे क्वेश्चन दिया हो तो इसमें जरा सा नहीं सोचना है। सबसे पहले जब भी न्यूमेरिकल दिया हो, न्यूमेरिकल करने का एक, करने का एक तरीका है कि हमको तुरंत कहां पर जाना है कि क्या निकालना है। निकालना क्या है, हमें निकालना है वाइड रेशियो और पोरोसिटी। तो मतलब हमें क्या क्या निकालना है, ई फाइंड आउट करना है और हमें एन फाइंड आउट करना है। अब ई एन कैसे निकलेगा, सॉइल, अ, के एक सैंपल का ड्राई यूनिट वेट, मतलब यहां पर गामा डी दे रखा है कितना, 1.9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। गामा डी दे रखा है, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखा है, जी भी दे रखा है, क्या दे रखा है 2.65, ठीक है। आई बात समझ में। आप सोचो कैसे इसको निकालेंगे, निकालने का क्या इसका हम लोग कुछ कॉन्सेप्ट लगाएं कि ये निकल जाए, ठीक है। अब सोचो कि ये गामा डी वाला मैंने अभी भी जस्ट फार्मूला पीछे क्या लिखा था, मैं फार्मूला लिखा था कि gamma D equal to G, अब G gamma W upon one plus C. ये कैसे आया था, ये जी प्लस जो एस ई वाला फार्मूला था उसमें डी है तो क्या हो गया, एस वाला जीरो हो गया, तो ये जीरो हो गया टोटल।
अब कहेंगे सर यही फार्मूला क्यों आप लगाए हो, कोई और फार्मूला नहीं लगा पा रहे थे क्या? देखो अगर हम ये फार्मूला लगाते हैं, ये फार्मूला लगाते तो हमको गामा डी पता है, जी पता है, और गामा डब्ल्यू तो हमारे पूर्वज दे गए हैं हमें चार डिग्री टेम्परेचर पर एक हजार, ठीक है। जब पूर्वज गामा डी ये दे चुके हैं तो हमको बचा फिर क्या, ई यहां से प्राप्त हो जाएगा। अगर हमें ई यहां से प्राप्त हो गया तो एन निकालने में हमें कोई प्रॉब्लम है क्या? अगर हमें ई प्राप्त हो गया तो एन निकालने में कोई प्रॉब्लम है क्या? बताओ जरा, कोई प्रॉब्लम है क्या एन निकालने में? कोई नहीं प्रॉब्लम है, तो हम इजीली जो है यहां से कर सकते हैं। तो अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहां पर गामा डी को पुट करेंगे वैल्यू को। तो तुरंत क्या करो, गामा डी क्या पुट करो 1.9, जी क्या है 2.65, और गामा डब्ल्यू यहां पर क्या हो जाएगा, क्योंकि ये ग्राम पर सेंटीमीटर सेंटीमीटर में जाएगा तो यहां पर ये 10 पुट हो जाएगा, ठीक है। 1 प्लस ई इक्वल टू, उत्तर बताइए क्या होगा, इक्वल टू कैलकुलेट करके बताइए फटाफट। किसी का आंसर आया? इंग्लिश में भी बताना क्वेश्चन, बारे भाई वाह, फारसी में लिखा है क्या तनी बताओ। ये सॉइल लिखा है, ड्राई यूनिट वेट लिखा है, वाइड रेशियो लिखा है, आप आप कैसा चाहते हो? अरे इतना कम से कम रहने दो, को हिंदी वाले जान जाए, बाकी सब तो इंग्लिश में लिखा है। अब ई को हम ई थोड़ी ना लिखेंगे, जी को जी थोड़ी ना लिखेंगे। क्या यार आप लोग इंग्लिश हिंदी इतना बेहतरीन सारी चीजें लिखा उसके बाद भी कह रहे हो। चलिए तो ये जो है निकाल के आंसर बताइए, ई किसी का आया? अरे बारह दशमलव नाइन फोर क्यों आ रहा? अरे यार ये ये वन पुट करना है भाई, sorry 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 sorry, one, इसको वन कर दो, वन, ठीक है। हम्म, ग्राम में रहेगा ना, ये भी तो ग्राम में ही रहेगा, इसलिए एक हजार का डिवाइड हो जाएगा इसमें, एक हजार नहीं रहेगा। हाँ जितेंद्र आपका आंसर सही है, बाकी का आंसर क्यों गड़बड़ा रहा है, नहीं समझ में आ रहा है। कितने लोग नहीं निकाल पा रहे हैं बताओ। देखो इसमें जब ई निकालना हो ना तो ऐसे कर दिया करो, मैं बताऊं, देखो सबसे पहले क्या किया करो कि इसका इसमें गुणा कर दो, 1.9 क्या आ जाएगा, आ ही जाएगा, 1 प्लस क्या हो जाएगा 1.9 ई हो जाएगा, 2.65 हो गया। अब इसको जो है इधर ले जाकर घटा लो तो 1.9 ई आएगा, 2.65 माइनस 1.9, तो ई की क्या हो जाएगा, बटा डिवाइड कर दो तो 0.39 आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग यहां पर ई की वैल्यू को पुट कर देंगे, एन ई की वैल्यू को पुट करो 0.39 और 1 प्लस 0.39, एन निकाल के रख दो बाहर।
Zero point two eight. और अगर इसको परसेंटेज में निकालना हो तो 28%, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई 100 कर सकते हो तो 28% आने लगेगा। ठीक है, यहाँ पे मत करो, यहीं पर परसेंटेज में लिख सकते हो। ठीक है, सही है। चलो, हुआ कि नहीं सॉल्व? कुछ था इसमें? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक, एक वाटर कंटेंट वाला देख लीजिए जरा, एक वाटर कंटेंट वाला देख लीजिए। चलिए एक वाटर कंटेंट क्वेश्चन लिखिए। अब क्वेश्चन पैटर्न चेंज हो जाएगा जरा सा। देखो इसको हमको चलाने में बड़ा ये।